नमस्कार साथियों, वंदे मातरम सभी को। दोस्तों, मेरा नाम है देवेंद्र यादव राजीववादी। दरअसल मुझे हुआ क्या, बुखार आ गया था और बुखार के कारण जो मेरी आँखें दिख रही हैं आपको, ये आँखें सूज करके बहुत मोटी मोटी हो गई थी। घर वाले परेशान हो गए थे और आ, मतलब मैं अपनी ड्यूटी भी नहीं कर पा रहा था, लैपटॉप के सामने देख भी नहीं पा रहा था। तो घर वाले परेशान हो गए थे। घर वाले बोले कि इसको हॉस्पिटल में लेकर के जाके भर्ती कर दो, डॉक्टर के पास लेके जाओ और वहाँ पे ये ठीक हो जाएगा शायद, मतलब जांच वगैरह करा लो। तो मैंने मना कर दिया, मुझे क्योंकि आयुर्वेद के ऊपर पूरा विश्वास था। और मैंने अपने आदरणीय भाई गोविंद शरण प्रसाद जी को फ़ोन किया और गोविंद शरण प्रसाद जी ने मुझे बताया कि मेथी दाने का सेवन करिए और मेथी दाने का सेवन आपको शहद के साथ करना है। तो मैंने शहद के साथ मेथी दाने का सेवन किया और आप विश्वास नहीं मानेंगे कि रात रात के अंदर मुझे जो प्रॉब्लम हो रही थी, जो आंखें मेरी सूज करके बहुत मोटी मोटी हो गई थी, जो खुल नहीं रही थी मेरी आंखें, वो बिल्कुल नॉर्मल होने लगी, लगभग नॉर्मल हो गई। पूरी तरीके से तो ठीक नहीं हुई लेकिन लगभग नॉर्मल हो गई। और अगले दिन शाम तक मैं बिल्कुल पूरी तरीके से स्वस्थ हो गया। कई लोगों को विश्वास नहीं होता है कि आयुर्वेद के अंदर क्या चीज़ें हैं, ये तो भाई छोटी मोटी चीज़ें हैं कि हल्दी से क्या हो जाएगा, मेथी से क्या हो जाएगा, या इससे शहद से क्या हो जाएगा। किसी बड़े डॉक्टर के पास चलते हैं, हॉस्पिटल में चलते हैं, वहाँ जा कर के दस हज़ार की पर्ची कटवा के, दो हज़ार की पर्ची कटवा के, दस हज़ार का बिल बनवा के और ले आते हैं बड़े से हॉस्पिटल से अच्छी सी दवा। तो कहने का तात्पर्य ये है दोस्तों, जिन दवाओं के ऊपर आप इतना ज़्यादा विश्वास कर रहे हो, अंग्रेजी दवाइयों के ऊपर, वो अंग्रेजी दवाइयाँ भी कहीं ना कहीं से तो निर्माण प्रोसेसिंग जब उनका हो रहा है तो उनके अंदर जो इंग्रेडिएंट यूज़ किए जा रहे हैं वो भी तो कहीं ना कहीं प्रकृति के पास से ही आ रहे हैं, या फिर सिंथेटिकली उनको बनाया जा रहा है। और सिंथेटिकली अगर बनाया जा रहा है तो आपके शरीर के ऊपर सीधा सीधी सी बात है साइड इफ़ेक्ट डालेंगे। तो इसलिए आपसे निवेदन है कि जो आ, सीधे नेचुरल प्रोडक्ट हैं उनका आप यूज़ करिए और हमारे भाई आदरणीय गोविंद शरण प्रसाद जी से जुड़िए। बस यही कहना था। मैं आपके सामने अपना अनुभव शेयर कर रहा हूँ क्योंकि मैं पिछले कई वर्षों से, मुझे भी याद नहीं है ना जाने कितने वर्षों से मैं कोई अंग्रेजी दवा का सेवन नहीं करता हूँ और पूरी तरीके से स्वस्थ रहता हूँ। भाई राजीव दीक्षित जी के बताए गए जो नियम है उनका पालन करता हूँ। हालांकि कभी कभार बुखार वगैरह आ जाता है तो वो मेरा नॉर्मल या तो गिलोय का काढ़ा पीने से या फिर कुछ दालचीनी वगैरह इन सब चीज़ों का सेवन करने से और वो बिल्कुल ठीक हो जाता है। तो आपसे निवेदन है कि आप लोग भी इन चीज़ों को अपनाएं, आयुर्वेद की जो दिनचर्या है उसको अपनाएं और स्वस्थ रहें और मस्त रहें। वंदे मातरम सभी को, भारत माता की जय। राजीव दीक्षित अमर रहें।